मेरा नाव रणदीर वहादर गोयल है मैं यह जानना चाहता हूँ कि इसलाम धर्म की अस्थापना कब हुई और इसके संसापक कौन थे आप ज़र आपका सवार फिर्शत भराईए सर आप आनिंदी में सर जानना है चाहता हूँ कि इसलाम धर्म की अस्थापना कब हुई इसके संसापक कौन थे इसलाम धर्म कब बना और इसको बनाने वाले कौन है जी बहुत से लोग को गलत फेहमी है कि इसलाम धर्म 1400 साल पहले आया और मम्मस इसके बानी है इसलाम धर्म जबी इंसान ने इस धर्ती पे इस दमीन पे गदम लखा उस वक्त से पहले से इसलाम है और मुहम्मद स. अल्लाव स. इसके बानी नहीं है इसके फाउंडर नहीं है मुहम्मद स. अल्लाव स. अल्लाव स. अल्लाव स. अल्लाव के आखरी पैगंबर आखरी रसुल है तो ये धरम इन्सान जब से जनम ले उसके पहले से है इसको बनाए कि इसमें अल्ला ने खुदा ने खुदा अल्ला ताला खुरान में लिखते सुला लिम्रान में सुला नम्बतीन आयत नम्बर उन्नीस में ना तस्पती मा अस्ती सुला लिम्रान सुरान वतितिन आएत नम्हर 90 में इन्न दिनस अ grouping अल्हिस अम्हरा आखना हुषी सिरुषी स्वरय किस Hmm के अगर कोई दूसरा मधब इसलाम के इलावा इक्तियार करता है वो आकिरत में खसारे में हैं और खुदा उसे कही भी नहीं मानेगा बिल्कुल इसको नहीं मानेगा तो सिर्फ Allah ने एक इदीन बेजा खुदा ने एक इदीन बेजा वोई इसलाम तो जितने पगंबर आये आदम अलिशलाम, नुव अलिशलाम यसे ले सलम, मुता ले सलम, मुता ले सलम्मा शॅब्सिOL अंठी Forgive । इसलम सारे पेगंब्रों ने एक ही मधभ खिखाया, वोई इसलम. इसलम के माणी है, इसलम आता है लवज सिलम से, जिसके माणी है अमन, इसे माणी ही peace. अल्ला सुबालाओ ताला को माननी के बाद किसे कहते है इसलाम और जो इस पे चलता है उसे कहते है मुस्लिम हुप दानसे सुक्वेशन बाद